इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जापान के संविधान की विशेषताएँ। तो जापान के संविधान की विशेषताओं में कुछ विशेषताएँ ब्रिटेन की आएँगी और कुछ विशेषताएँ फिर अमेरिका की आ जाएँगी। लेकिन जो जापान की राजनीतिक व्यवस्था है वो वैसी ही है जैसी कि ब्रिटेन में पाई जाती है। ब्रिटेन में भी संसदीय शासन व्यवस्था पाई जाती है और जापान में भी संसदीय शासन व्यवस्था पाई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं जापान के संविधान की विशेषताएँ। सबसे पहले इसकी थोड़ी सी भूमिका देखते हैं। 1945 में जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका द्वारा डाले गए परमाणु बम के बाद जापान ने आत्मसमर्पण कर दिया। जापान पर मित्र राष्ट्रों का नियंत्रण स्थापित हो गया। मित्र राष्ट्रों ने जनरल मैकआर्थर को जापान में अपना सर्वोच्च सेनापति नियुक्त किया। जनरल मैकआर्थर ने जापान के लिए नया संविधान तैयार कराया, यानी कि जापान के लिए नए संविधान का निर्माण किसने किया था? अमेरिकी सेनापति ने किया था, यानी कि अमेरिका द्वारा तैयार किया गया था। यह संविधान 3 मई 1947 को लागू किया गया। इस संविधान की प्रमुख विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। तो ये तो हो गई इसकी भूमिका। अब देखते हैं जापान के संविधान की विशेषताएँ। तो सबसे पहली विशेषता है लोकप्रिय संप्रभुता पर आधारित, और यही विशेषता फिर अमेरिका के संविधान में पाई जाती, हमने पढ़ा था। तो पहला देखते हैं लोकप्रिय संप्रभुता पर आधारित। जापान का वर्तमान संविधान अमेरिकी अधिकारियों द्वारा तैयार किया गया है। इस कारण कुछ लोग इसे जापानी लोगों पर बलपूर्वक थोपा गया संविधान कहते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा कहना सही नहीं है। जापानी संविधान के निर्माण में जापान के लोगों की इच्छाओं को ध्यान में रखा गया था। इसके अलावा जनता द्वारा निर्वाचित डायट यानी कि जापान की संसद ने इस संविधान को पुष्टि प्रदान की है। इस कारण यह जनता द्वारा निर्मित संविधान के समान ही हो गया है। संविधान की प्रस्तावना में भी कहा गया है कि हम जापान के नागरिक, जैसे कि भारत की प्रस्तावना है उसमें कहा गया है कि हम भारत के लोग, जैसे कि अमेरिका की प्रस्तावना में कहा गया है कि हम अमेरिका के लोग, ऐसे ही जापान के संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें भी लिखा गया है कि हम जापान के नागरिक, यानी कि जापान के संविधान का निर्माण किसने किया है? जापान की जनता ने किया है।
अब देखते हैं दूसरी विशेषता। दूसरी है लिखित और अपेक्षाकृत संक्षिप्त संविधान। तो लिखित संविधान किसका है? अमेरिका का है और स्विट्जरलैंड का भी है और यहाँ पर जापान का भी है। तो चलिए इसमें देखते हैं। अमेरिका, फ्रांस, भारत जैसे देशों के समान ही जापान का संविधान भी एक लिखित संविधान है, जिसमें 11 अध्याय और 103 अनुच्छेद शामिल हैं। संविधान की भाषा अत्यंत सरल और स्पष्ट है। संपूर्ण संविधान लगभग 20 पृष्ठों में अंकित है, जिन्हें लगभग एक घंटे में पढ़ा जा सकता है। संक्षिप्त होने के बावजूद भी सभी महत्वपूर्ण बातों का वर्णन किया गया है। तो जो जापान का संविधान है उसे लगभग एक घंटे में पढ़ा जा सकता है और अमेरिका के संविधान को कितने घंटों में पढ़ा जा सकता है मुनरो के अनुसार, ये आप लोग कमेंट करके बताओगे। अब देखते हैं इसकी तीसरी विशेषता। तीसरी है संविधान की सर्वोच्चता। और संविधान की सर्वोच्चता हमने अमेरिका के संविधान में भी पढ़ी थी। भारत और अमेरिका के संविधान के भांति ही जापान के संविधान में संविधान की सर्वोच्चता को अपनाया गया है। जापान का संविधान देश का सर्वोच्च कानून है। संविधान की सर्वोच्चता की रक्षा के लिए ही न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था की गई है, जिसके तहत सर्वोच्च न्यायालय ऐसे कानूनों व कार्यों को रद्द कर सकता है जो संविधान के प्रतिकूल होते हैं। तो ये हो गई संविधान की सर्वोच्चता। और न्यायिक पुनरावलोकन इससे पहले भी हम काफ़ी बार पढ़ चुके हैं। अब देखते हैं चौथी विशेषता। चौथी विशेषता है कठोर संविधान। तो कठोर संविधान अमेरिका में भी पाया जाता है और लचीला कहाँ पाया जाता है? ब्रिटेन में। जापान का संविधान कठोर संविधान है क्योंकि इसमें संविधान संशोधन के लिए सामान्य कानून निर्माण से भिन्न प्रक्रिया को अपनाया जाता है। तो कठोर संविधान क्या होता है कि जहाँ सामान्य कानून निर्माण की प्रक्रिया अलग हो और संविधान में संशोधन की प्रक्रिया अलग हो। किसी भी संविधान संशोधन प्रस्ताव को डायट के दोनों सदनों के दो तिहाई सदस्यों द्वारा स्वीकार किया जाना चाहिए। इसके बाद इस प्रस्ताव की पुष्टि लोक निर्णय के अंतर्गत जनता द्वारा की जानी चाहिए। यानी कि इस प्रकार जापान के संविधान में परिवर्तन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए उसको बोलते हैं कठोर संविधान। यानी कि सामान्य कानून बनाने की प्रक्रिया अलग है, जबकि संविधान संशोधन के लिए प्रक्रिया अलग है। अब देखते हैं पांचवी विशेषता। पांचवी है लोकतंत्रीय आदर्शों का समावेश।
वर्तमान जापानी संविधान राजतंत्र के स्थान पर लोकतंत्र की स्थापना करता है और सम्राट की स्थिति मात्र एक ध्वजवाहक प्रमुख की है, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि सम्राट केवल नाम मात्र का प्रमुख है या केवल औपचारिक प्रमुख है। शासन की वास्तविक शक्तियाँ मंत्रिमंडल में निहित होती हैं, जो जनता द्वारा निर्वाचित डायट के प्रति उत्तरदायी है। ऐसी व्यवस्था ब्रिटेन में पाई जाती है कि वहाँ का ब्रिटेन का जो सम्राट है वह नाम मात्र का प्रमुख होता है और वास्तविक प्रमुख कौन होता है? मंत्रिमंडल, जो वहाँ की संसद के प्रति उत्तरदायी होता है। संविधान में कहा गया है कि राज्य से संबंधित सम्राट के सभी कार्यों के लिए मंत्रियों के परामर्श की आवश्यकता होगी। अब देखते हैं छठी विशेषता। छठी है एकात्मक शासन, और एकात्मक शासन को हम इससे पहले भी काफ़ी बार पढ़ चुके हैं, ब्रिटेन में भी पढ़ा है और चीन में भी पढ़ा है। जापान के संविधान के द्वारा जापान में एकात्मक शासन की स्थापना की गई है। जापान का संविधान शासन की समस्त शक्तियाँ केंद्रीय सरकार को सौंप देता है। केंद्रीय सरकार अपनी इच्छा से कुछ शक्तियाँ इकाइयों को दे सकती है, लेकिन जब केंद्रीय सरकार चाहे तब इकाइयों से इन शक्तियों को वापस ले सकती है। समस्त देश के लिए कानून निर्माण के लिए एक ही संसद है और संपूर्ण देश पर शासन चलाने के लिए एक ही मंत्रिमंडल है। तो एकात्मक शासन क्या होता है? ऐसा शासन जहां संपूर्ण देश पर केवल केंद्रीय सरकार ही शासन करती हो, केवल एक ही संस्था हो जो पूरे देश के लिए कानूनों का निर्माण करे, यानी कि राज्यों के पास या इकाइयों के पास कोई वास्तविक शक्तियां ना हों। अब देखते हैं सातवीं विशेषता। सातवीं है मौलिक अधिकार तथा कर्तव्य। जापान के संविधान के तीसरे अध्याय में अनुच्छेद 10 से लेकर अनुच्छेद 40 तक नागरिकों के मौलिक अधिकारों तथा कर्तव्यों का विस्तृत वर्णन किया गया है। जापान के संविधान के अंतर्गत नागरिक अधिकारों का अमेरिकी संविधान की अपेक्षा विस्तृत रूप से वर्णन किया गया है। अधिकारों के साथ साथ नागरिकों के कुछ कर्तव्य भी बताए गए हैं। ये हो गई इसकी सातवीं विशेषता, यानी कि जापान के संविधान में मौलिक अधिकार भी शामिल किए गए हैं। और ऐसा करना स्वाभाविक भी था क्योंकि जापान के संविधान का निर्माण अमेरिकी राजनीतिज्ञों द्वारा किया गया था, तो अमेरिका में भी मूल अधिकार पाए जाते हैं और उन्होंने इस कारण जापान में भी मूल अधिकार जोड़ दिए।
अब देखते हैं आठवीं विशेषता, संसदीय शासन व्यवस्था। और संसदीय शासन व्यवस्था को जापान में कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है। तो संसदीय शासन व्यवस्था में सबसे महत्वपूर्ण ये होता है कि इसमें दो प्रकार की कार्यपालिकाएँ होती हैं, एक होती है नाममात्र की और दूसरी होती है वास्तविक। तो नाममात्र की तो होती है सम्राट और वास्तविक होती है प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल। और इसमें जो कार्यपालिका होती है, यानी कि जो प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल होता है, वह संसद के प्रति उत्तरदायी होता है। तो जापान में भी ऐसी ही व्यवस्था को अपनाया गया है। जापान के संविधान में संसदीय शासन के सभी लक्षण विद्यमान हैं। जापान का सम्राट ब्रिटिश सम्राट की भांति कार्यपालिका का नाममात्र का प्रधान है और वास्तविक शक्तियाँ मंत्रिमंडल में निहित हैं, जिसे डाइट द्वारा नियुक्त किया जाता है। प्रधानमंत्री के लिए डाइट का सदस्य होना आवश्यक है, यानी कि प्रधानमंत्री वही बन सकता है जो डाइट का सदस्य हो, लेकिन मंत्री बनने के लिए यह आवश्यक नहीं है कि वह डाइट का सदस्य हो, बल्कि जापान में यह व्यवस्था है कि मंत्रिमंडल के अधिकांश सदस्य डाइट से लिए जाएँगे, यानी कि सारे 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 के सारे सदस्य डाइट से लिए जाने आवश्यक नहीं हैं, केवल अधिकांश मंत्री ही डाइट से लिए जाने चाहिए। जबकि ब्रिटेन और भारत में क्या होता है कि जो मंत्रिमंडल के सदस्य हैं वे सभी के सभी संसद के सदस्य होने चाहिए। मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से डाइट के प्रति उत्तरदायी होता है। यदि डाइट का प्रथम सदन यानी कि प्रतिनिधि सभा, जैसे कि भारत में लोकसभा होती है, मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तो समस्त मंत्रिमंडल को अपना त्यागपत्र देना पड़ता है। अब देखते हैं नौवीं विशेषता। नौवीं है धर्मनिरपेक्ष राज्य। जापान के संविधान के द्वारा जापान में भारत की ही भांति धर्मनिरपेक्ष राज्य को अपनाया गया है। सरकार की दृष्टि में सभी धर्म समान हैं और राज्य का अपना कोई विशेष धर्म नहीं है। सभी नागरिकों को अपनी इच्छानुसार धर्म का पालन तथा प्रचार करने की स्वतंत्रता प्राप्त है। राज्य किसी धर्म विशेष के पालन के लिए नागरिकों को न तो प्रोत्साहित करता है और न ही उनको बाध्य करता है। अब देखते हैं दसवीं विशेषता। दसवीं है न्यायपालिका की स्वतंत्रता और न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था। अमेरिका के संविधान का अनुकरण करते हुए जापान में स्वतंत्र, निष्पक्ष तथा सर्वोच्च न्यायपालिका को अपनाया गया है।
न्यायपालिका शासन का एक स्वतंत्र अंग है और उस पर व्यवस्थापिका या कार्यपालिका का नियंत्रण नहीं है। भारत और अमेरिका की भांति जापान में भी न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था की गई है। और न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब क्या होता है कि जापान का सर्वोच्च न्यायालय किसी भी कानून, आदेश या सरकारी कार्य की संवैधानिकता की जांच कर सकता है। अब देखते हैं ग्यारहवीं विशेषता। ग्यारहवीं है युद्ध का परित्याग। उन्नीस सौ सैंतालीस के संविधान की सबसे मौलिक और महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसके अंतर्गत राष्ट्रीय नीति के रूप में युद्ध को त्यागने की घोषणा की गई है। जापान स्वयं युद्ध के दुष्परिणाम देख चुका था और अमेरिकी राजनीतिज्ञ भी यही चाहते थे कि वे जिस देश के संविधान का निर्माण कर रहे हैं उसके द्वारा भविष्य में युद्ध के मार्ग को न अपनाया जाए। तो युद्ध का परित्याग जापान के संविधान की एक मौलिक विशेषता है। इससे पहले हमने जो भी विशेषताएं पढ़ी हैं वे सारी या तो ब्रिटेन की विशेषताएं हैं या फिर अमेरिका की विशेषताएं हैं, लेकिन जो ये युद्ध का परित्याग है ये जापान के संविधान की एक मौलिक विशेषता है। अब देखते हैं बारहवीं विशेषता। बारहवीं है दोहरी प्रणाली का अंत तथा नागरिक शासन की सर्वोच्चता। नए संविधान, जिसको शोवा संविधान भी कहा जाता है, के अंतर्गत मेइजी संविधान की दोहरी प्रणाली का अंत कर दिया गया है। दोहरी प्रणाली के अंतर्गत सम्राट सैनिक मामलों में युद्ध परिषद से और नागरिक मामलों में मंत्री परिषद से परामर्श किया करता था। नए संविधान के अंतर्गत दोहरी प्रणाली का अंत कर सारी शक्तियां मंत्रिमंडल को दे दी गई हैं। अब देखते हैं तेरहवीं विशेषता। तेरहवीं है स्थानीय स्वशासन की स्थापना। जापान के संविधान की यह भी विशेषता है कि संविधान में ही स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था कर दी गई है। संविधान में कहा गया है कि स्थानीय संस्थाएं वाद विवाद के लिए संस्थाएं स्थापित करेंगी और इन संस्थाओं के पदाधिकारी जनता द्वारा निर्वाचित किए जाएंगे। तो ये हो गई जापान के संविधान की विशेषताएं।